नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। छत्तीसगढ़ के दो जिलों में सरकारी नौकरी के पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है। तो इन पदों के लिए कौन कौन आवेदन कर सकते हैं, शैक्षणिक योग्यता क्या होना चाहिए, किस प्रकार से आप लोगों का चयन किया जाएगा, ऑनलाइन आवेदन करना है या ऑफलाइन आवेदन करना है, मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स इस वीडियो में इसी के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, आप लोग वीडियो को पूरा देखा कीजिए। ये बातें मैं आप लोगों को इस वजह से बोल रहा हूँ ताकि कोई भी महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों से ना छूटे, आवेदन करते समय आप लोगों को कोई परेशानी ना हो, आप लोगों का जो आवेदन पत्र है वो रिजेक्ट ना हो। तो पहला विज्ञापन जारी किया कार्य जिला एवं सत्र न्यायाधीश जांजगीर चांपा छत्तीसगढ़ के द्वारा, जिसके अंतर्गत दोस्तों भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है 15 जुलाई 2022 शाम 5 बजे तक आप लोग आवेदन कर सकते हो। इसी के नीचे दोस्तों आप लोग यहाँ पर पद का नाम देख सकते हो, चौकीदार के दो पद पर भर्ती किया जाएगा, jalwahak के छह पद और sweeper के पांच पद पर भर्ती किया जाएगा। इन पदों के लिए जो शैक्षणिक योग्यता मांगा गया है पांचवी पास मांगा गया है और सरकारी नौकरी के पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। अगर आप लोगों के पास योग्यता है तो इन विभिन्न पदों के लिए आवेदन कर सकते हो। और दोस्तों, अगर आप लोगों को अगर अनुभव है जैसे ड्राइवर या इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर या कंप्यूटर इत्यादि में आप लोगों को अनुभव है या आप लोग कार्य करते हो तो आप लोगों का सिलेक्शन होने का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। उसके लिए आप लोग आवेदन पत्र के साथ जो आप लोगों के पास अगर प्रमाण पत्र है इन सभी से संबंधित, तो आप लोग उसे अटैच कर सकते हो। रोजगार कार्यालय में अभ्यर्थी का पंजीयन जीवित हो, कार्यरत शासकीय सेवकों को छूट दी जाएगी। अगर दोस्तों आप लोग फ्रेशर हो और पहली बार आवेदन कर रहे हो तो आप लोग सबसे पहले रोजगार कार्यालय में पंजीयन करा लीजिए। और इन पदों के लिए जो न्यूनतम आयु होना चाहिए 18 वर्ष और अधिकतम आयु होना चाहिए 30 वर्ष। जो छत्तीसगढ़ के स्थानीय मूल निवासी हैं उन्हें आयु सीमा में छूट दिया जाएगा। और दोस्तों जो आप लोगों का चयन किया जाएगा कौशल परीक्षा के आधार पर चयन किया जाएगा, आप लोगों से कोई भी एग्जाम नहीं लिया जाएगा। और इसी विज्ञापन के नीचे जो आवेदन पत्र का प्रारूप है वो संलग्न है, अटैच है। दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। इसे अच्छे से पढ़ने के बाद ही आप लोग इन पदों के लिए आवेदन करें। दूसरा विज्ञापन जारी किया है कार्य मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला बेमेतरा छत्तीसगढ़ के द्वारा। यहाँ भी दोस्तों रेगुलर सरकारी नौकरी के पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, जिसके अंतर्गत आप लोगों से कोई एग्जाम नहीं लिया जाएगा, कोई फीस नहीं लिया जाएगा, शैक्षणिक योग्यता के आधार पर सीधा भर्ती किया जाएगा। जो भी इच्छुक आवेदक इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं वे 30 जून 2022 तक कार्य मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला बेमेतरा में कार्यालयीन समय साढ़े पाँच बजे तक आवेदन कर सकते हैं।
और दोस्तों इसी के नीचे आप लोग यहाँ पर पद का नाम देख सकते हो, कौन कौन से पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। फार्मासिस्ट ग्रेड दो के 11 पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा पच्चीस हजार तीन सौ रुपये से लेकर अस्सी हजार पाँच सौ रुपये तक। ड्रेसर ग्रेड एक के 19 पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा उन्नीस हजार पाँच सौ रुपये से लेकर बासठ हजार रुपये तक। इसी प्रकार ग्रामीण स्वास्थ्य संयोजक पुरुष के बत्तीस पद पर भर्ती किया जाएगा और प्रति माह वेतन दिया जाएगा बाईस हजार चार सौ रुपये से लेकर इकहत्तर हजार दो सौ रुपये तक। ग्रामीण स्वास्थ्य संयोजक महिला के छह पद पर भर्ती किया जाएगा। लैब असिस्टेंट के टोटल एक पद पर भर्ती किया जाना है और ड्रेसर ग्रेड दो के एक पद पर भर्ती किया जाएगा। दोस्तों आप लोग यहाँ पर वर्गवार आरक्षित पदों की संख्या देख सकते हो, किस वर्ग के लिए कितने पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, यहाँ पर डिटेल से बताया गया है। और इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता क्या मांगा गया है आप लोग यहाँ पर डिटेल से पढ़ सकते हो। फार्मासिस्ट ग्रेड दो के लिए शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए फार्मेसी काउंसिल से पंजीकृत औषधि निर्माण में डिप्लोमा होना चाहिए। ड्रेसर ग्रेड एक के लिए शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बारहवीं पास विज्ञान विषय के साथ में। इसी के साथ आर्थोपेडिक कम ड्रेसर का पैरामेडिकल प्रशिक्षण उत्तीर्ण होना चाहिए। छत्तीसगढ़ पैरामेडिकल काउंसिल से ड्रेसर के रूप में जीवित पंजीयन होना अनिवार्य है। ग्रामीण स्वास्थ्य संयोजक पुरुष के लिए शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बारहवीं पास विज्ञान विषय के साथ में। इसी के साथ प्रशिक्षण केंद्र से बहुउद्देशीय कार्यकर्ता प्रशिक्षण में एक वर्ष डिप्लोमा या समक्ष प्रशिक्षण होना चाहिए। इसी प्रकार दोस्तों ग्रामीण स्वास्थ्य संयोजक महिला के लिए शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बारहवीं पास होना चाहिए। इसी के साथ शासन द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था से महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता का 18 माह या 24 माह का प्रशिक्षण उत्तीर्ण होना चाहिए और छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल से महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के रूप में पंजीयन होना अनिवार्य है। सहायक लैब असिस्टेंट के लिए शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बारहवीं पास विज्ञान विषय के साथ में। इसी के साथ ड्रेसर ग्रेड दो के लिए शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए दसवीं पास। और दोस्तों इन पदों के लिए जो न्यूनतम आयु होना चाहिए 18 वर्ष और अधिकतम आयु होना चाहिए 40 वर्ष। जो छत्तीसगढ़ के स्थानीय मूल निवासी हैं उन्हें आयु सीमा में छूट दिया जाएगा। और मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों जो आप लोग को जानना बहुत जरूरी है, इन पदों के लिए केवल जो छत्तीसगढ़ के स्थानीय मूल निवासी हैं, छत्तीसगढ़ में रहने वाले हैं, वही आवेदक आवेदन कर सकते हैं। आप लोग यहाँ पर डिटेल से पढ़ सकते हो, इसी के बारे में बताया गया है। और दोस्तों जो आप लोगों का चयन किया जाएगा वो शैक्षणिक योग्यता के प्रतिशत के आधार पर चयन किया जाएगा। आप लोगों से कोई भी एग्जाम नहीं लिया जाएगा, जो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी पहले ही बता दिया है। शैक्षणिक योग्यता का पचासी प्रतिशत अंक, अगर आप लोगों को अनुभव है तो उसका पंद्रह अंक दिया जाएगा। इस प्रकार से मेरिट लिस्ट के आधार पर चयन किया जाएगा। तो दोस्तों जो भी महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो आप लोगों को जानना बहुत जरूरी था, मैंने आप लोगों को बता दिया है। अगर आप लोगों को इन दोनों विज्ञापनों से संबंधित और अधिक जानकारी चाहिए तो मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन का लिंक दे दूंगा, इन दोनों विज्ञापनों का आप लोग वहां पर जाके डाउनलोड करके और अच्छे से डिटेल से पढ़ सकते हो।
और इन विज्ञापनों संबंधित अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा ताकि हम आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।